ये शूरंस में आपका दोज डॉक्टर राकेश कुमार त्रिपाथी और आज का टॉपिक है कंटिनुटी तो आज बहुत इंपॉर्टन टॉपिक पर डील करने वाले हैं जैसे आपने देखा सेट्स रिलेशन फंक्शन और फंक्शन के ठीक बाद आना चाहिए कंटिनुटी के बाद में आता है आपका डिफेरेंसी डिफेरिंसींस और ये कई टॉपिक का बेस बनाता है तो इंग्लिश के इंग्लिश में ने इंग्लिस में देखी कि continuous क्या चीज होती ही तो जो चीज continuity में चलती रहती है वो continuous है जो कहीं break हो जाती है वहाँ पर उसको discontinuity कहते हैं तो यहां पर उस से थोड़ा सा अलग एक कर्व के बारे में बात हो रही है कि कर्व कैसा है तो माल लीजे कि एक कर्व इस तरीके का है इस तरीके का है तो हम यहां से लेके यहां तक यहां से लेके यहां तक इस point से लेके इस point तक इस कर्व को क्या कहेंगे हम इस कर्व को क्या क कहेंगे continuous है और अगर माल लीजे यहां पर ब्रेक हो जाता है और इस पॉइंट पर एक्स की वैल्यू 3 है तो क्या कह देंगे कि इस डिसकंटीनियस एक्स इकल टू 3 हम continuity को सारे आस्पेक्ट से देखेंगे सारे आस्पेक्ट से समझेंगे कई अलग-अलग तरीकों से समझेंगे graphically समझेंगे और algebraically समझेंगे और इस पर हम exercise थ्यान से समझें आप exercise आपकी 5.1 ncrt को base बना के आगे बढ़ेंगे तो आप साथ साथ बने रहेंगे हम exercise 5.1 को target करके ncrt की आगे बढ़ेंगे और सारे concept को बहुत logically समझने की कोसिस करेंगे तो फिर से हम definition of continuity पर आएंगे definition of continuity के लिए पहले हमने graph समझा informally हम समझने की कोसिस कर रहे हैं कि what is discontinuity what is continuity तो जहाँ पर भी यह break हो जाता है जहाँ पर भी यह graph break हो जाता है वहाँ पर हमें discontinuity पता चल जाती है हम कई graph बना सकते हैं दोस्तों कई graph हम बनाने में थोड़ी सी हमें मुश्किल भी आ सकती है तो वो graph ऐसे कौन से होंगे जिनकी मुश्किल है जिसमें हमें मुश्किल होगी वो भी मैं आप से discuss करूँगा अभी अगर आपके मन में excitement है तो मैं आपको एक graph बोल देता हूँ जैसे माल लीजे कि आपके पास एक graph है f of x is equal to x square f of x को usually हम किस से denote करते हैं y से करते हैं तो y is equal to x square तो अगर आपने class 11 में देखा होगा कि y is equal to x square x square is equal to y यह क्या चीज़ है यह एक parabola है यह parabola है यह parabola है यह parabola है x square is equal to y यह कहां से आता है यह minus infinity से आता है और कहां तक जाता है plus infinity तक हमारे पास अगर time हो तो हम इसको minus infinity से लेके plus infinity तक draw करेंगे और हम देखेंगे कि minus infinity से लेके plus infinity तक minus infinity से लेके plus infinity के बीच में स्वरी क्योंकि open interval हैं तो तक नहीं बोलेंगे minus infinity to plus infinity के बीच में किसी भी point पे ये कहीं पे भी तूटा हुआ नहीं है ग्राफ बड़ा ही simple है पर क्या ग्राफ कुछ ही होते हैं नहीं ग्राफ तो आप जो decide कर लें आपके दिमांग में जो विचार आ जाए वही ग्राफ बन जाएगा तो जैसे आप एक ग्राफ जो बोल रहा था आपको कि जिसको आपको बनाने में दिक्कत जा सकती है यह सबकर आप नहीं बना सकेंगे तो फिर टेकनिक कि आपने कोई चीज बोली जैसे मान लीजे आपने यह फंक्शन बोल दिया और चलिए इस पर कंटिनुटी चेक करते हैं कि इस पर कहां फंक्शन कंटिनियूस होगा का फंक्शन डिसकंटिनियूस होगा इसी धेर सारी बाते कि हम फंक्शन भी अपने मन का बोल दें पॉइंट भी अपने मन का बोल दें तो देर सुट भी सिस्टेमेटिक मैथट सिस्टेमेटिक अप्रोच हो जिससे हम पता लगा ले कि फंक्शन कंटिनियूस कहां होगा फंक्शन डिसकंटिनियूस कहां होगा क्योंकि किसी के मन में तो इन सारी बातों को ले करके हम इसके सिस्टमेटिक अप्रोच पर आते हैं तो इन फॉर्मली जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आपने फंक्शन को करने के लिए कुछ इस तरह भी कहते हैं कि अगर आप एक करव को करते हैं करव को करते टाइम अगर आपको पेन की टिप पेन की नोक तो यहां पर मेरे पास चौक है तो चौक को अगर मुझे बिना बिना उठाए हुए किसी ग्राफ को बनाना है और ग्राफ में सक्सेस्पुली बना सकता हूं तो वह फंक्शन कंटीनियस होगा लेकिन अगर मुझे टिप पेन की या चौक की टिप उठाना पड़ेगी तो उस पॉइंट पे फंक्शन क्या हो जाएगा उस पॉइंट पे फंक्शन डिसकंटीनियस हो जाएगा तो आईए कुछ ऐसे फंक्शन पे देख भी लेते हैं विचार भी कर लेते हैं जैसे आपने एक फंक्शन देखा होगा जिसे हम सिग्नम फंक्शन कहते हैं अब अगर आप यह देखेंगे कि यह सिग्नम फंक्शन ने यह ध्यान से देखिए यह आपका सिग्नम फंक्शन ने जीरो पे एक्स की वैल्यू जीरो पे जीरो है और एक्स की वैल्यू जीरो सुरी नहीं है तो मॉड एक्स बाइक्स है तो एक्स के उपर दो केसिस लग जाएंगे एक्स ग्रेटर देन जीरो होगा यह एक्स लेस देन जीरो होगा अगर एक्स ग्रेटर देन जीरो होगा तो मॉड एक्स बाइक्स यहने यह क्या हो जाएगा उस केस में एक्स बाइक्स की वैल्यू क्या होगी अगर एक्स ग्रेटर देन जीरो है तो ध्यान से समझें mod x is plus x when x is greater than 0 और equal to 0 minus x when x is less than 0 अगर x की value less than 0 माल लिजे x की value minus 5 है तो minus 5 क्या है less than 0 है तो mod of x क्या होगा इस case में इस case में plus x नहीं लिखेंगे अगर मैंने माल लिजे plus x लिख दिया तो क्या हो जाएगा mod of minus 5 is equal to क्या हो जाएगा x की जाएगे minus 5 डाला यहाँ भी x की जाएगे minus 5 डाले तो mod से negative value आ जाएगी तो इसको to make it positive यहाँ पर हमें क्या लगाना पड़ेगा एक minus तो एक minus जब हम लगा देंगे तो यह minus से minus cancel होगा तो mod x का outcome हमेशा non negative होगा क्यो non negative होगा जब x greater than or equal to 0 है तो यह तो plus ही रहेगा पर अगर x less than 0 है तो यह क्या हो जाएगा minus x तो x वेसे भी negative है और जब minus उसके उपर लगेगा तो क्या बन जाएगा वो positive बन जाएगा तो इसलिए आप mod x की definition समझ गए कि x when x is greater or equal to 0 minus x when x is less than 0 x not equal to 0 है तो दो बाते होगी या तो x greater than 0 और अगर x greater than 0 है तो mod x equal to x होगा यह cancel हो गया यह आगया आपके पास 1 तो इस definition को और extend कर देते हैं तो यह हो जाएगा आपका x upon x is equal to 1 कब when x is greater than 0 इसमें equal to 0 की बात इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि equal to 0 का case independently दिया हुआ है x equal to 0 पे क्या value है 0 अब अगर mod x x की value less than 0 है तो यह हो जाएगा mod x minus x upon वाला upon में change नहीं होगा क्योंकि mod तो केवल उपर पे लगा हुआ है तो यह हो जाएगा minus 1 अब अगर इसको graphically बताएगा तो यह आप graphically present भी कर सकते हैं लेकिन सारे graphs बनाना आपके लिए थोड़ा मुम्किन मतलब possible थोड़ा कम होगा तो आप ध्यान से समझें यह f of x f of x को कहेंगे y अगर आप y equal to 1 समझ रहें तो y equal to 1 क्या होती है line parallel to x-axis तो y equal to 1 है line parallel to x-axis और कितनी डिस्टेंस पर होगी unit distance पर होगी origin से तो unit distance पर y equal to 1 align parallel to x-axis यह line बना दी y equal to 1 आप ध्यान से सुनें जब x की value 0 है तो y की value क्या होगी 0 होगी जब x की value 0 है तो y की value 1 होगी क्या नहीं होगी तो इसको denote करने के लिए यहाँ पर एक hollow hollow खोखला point बना देंगे और इसको bold solid बना देंगे तो इसका यह मतलब होगा कि जैसे ही x की value 0 होगी तो इसकी value 0 होगी पर जैसे KS 0 से थोड़ी se bhi बढ़ती है जीरो से थोड़ी se bhi बढ़ती है तो क्या हो जाएगी इसकी value 1 हो जाएगी और 0 से चोटी होती है जैसे 0 से चोटी होती है तो y की value कितनी होगी y is equal to minus 1 हो जाएगा तो minus 1 होने से इसका ग्राफ कुछ इस तरह से हो जाएगा और यह भी यूनिट डिस्टेंस पहोगा लेकिन नेगेटिव साइट पहोगा तो इसकी एक्वेशन होगी वाइकुल देखें यहां तक बनाया फिर में यहां पर यहां जाना पड़ा तो यह इस पॉइंट पर इसकॉंट पर इसकॉंट पोएंड कॉन से पॉइंट पे अभी जिस पे देखा भी ऐáticas is equal to zero zero के बाद zero के बाद zero के बाद one आएगा one के बाद two आएगा और कहीं पर discontinuous है नहीं जितना चाहे आप उतना जाते जाएंगे यह function कभी भी discontinuous नहीं होगा तो y is equal to f of x यह y हटा देता हूं में f of x is equal to mod x by x when x is not 0 0 when x is 0 यह इसके दो cases हुए ग्राफ बना दिया आपने और और आप बता सकते हो it is clear from the graph that it is discontinuous at x is equal to 0 यह x is equal to 0 पर discontinuous है बहुत चोटा सा सवाल है यह objective type के question में यह one mark के question में पूश चकते हैं और बहुत ज़्यादा हो तो यह two marks के question में पूश सकते हैं खेर अभी हम definition पर और focus करते हैं और continuity को समझने की कोशिस करते हैं तो और दूसरे तरीके से continuity ध्यान से देखें अगर कोई function दिया है हमको तो उस function का graph क्या होगा अगर graph में कोई problem है तो वो पता चले मान लीजे कि आपके पास एक कर्व है f of x is equal to 1 upon x f of x is equal to 1 upon x तो आपको मालूम है कि इसमें कहां पर problem है इसमें मालूम है आपको 0 अगर x की जगे 0 रख देंगे हम तो f of 0 क्या होगा 1 upon 0 आप calculator से चेक कर लें error बताएगा क्योंकि because it is not defined 1 upon 0 क्या हो जाता है इंफिनिटी होता है और अगर इसका graph अगर आप बनाने की कोशिस करेंगे इसको f of x को y लिखके y is equal to 1 by x तो आपका graph कुछ इस तरह से बनेगा और इसका नाम होता है rectangular hyperbola name of this function is rectangular hyperbola आपको देखो आप यहां से बनाते हुए आए यहां पर कौन होता है minus infinity minus infinity से बनाते हुए आ रहे हैं यहां तक लेकिन जब आपका 0 आ गया तो 0 पे आपको क्या करना पड़ेगा जीरो पे आपको उठाना पड़ेगा इस चौक को पेन की टिप को और जीरो पे क्या बन जाएगा यह जीरो पे क्या बन जाएगा function जीरो पे function यह हो जाएगा discontinuous function will be discontinuous at x is equal to 0 यह graph से हमें पता चली आपके पास एक और करवे y is equal to mod x या इसको ऐसा कहें f of x is equal to mod x अगर आप इसका graph बनाएंगे graph बनाना बेहाद आसान है x की कुछ values ले y की कुछ values ले x की values ले negative positive और उसके corresponding y की value निकाल ले x यह ले लिया y यह ले लिया 0 रखेंगे 0 आएगा 1 रखेंगे 1 आएगा 2 रखेंगे 2 आएगा minus 2 रखेंगे फिर 2 आएगा और उन सारे points को अगर आप यहाँ पे locate करें 0,0 1,1 यह 1,1 है आपका यह आपका कुण सा point है 2,2 है यह 2,2 है फिर आप ऐसे करके इनको मिला देते थे वो मिला भी इसी वज़े से देते थे क्योंकि वो क्या होते थे minus 1 पे कितनी आएगी value 1 आएगी minus 2 पे कितनी value आएगी 2 आएगी फिर इसको ऐसे करके draw कर देते थे इसको draw करने में आपने देखा कि मुझे जरा भी परेशानी नहीं हुई मुझे कहीं पे भी pain की tip उठा मैं मन से उठा सकता हूं यहां तक बनाया फिर मैंने उठा के यहां से लेकिन मैं कोशिस करूँ कि अगर बिना उठाए बना दूँ तो बिना उठाए बना सकता हूं तो यह function कैसा होगा यह function continuous होगा और continuous कहां होगा तो यह यहां से चालू हो जाता है minus infinity खतम कहां होता है plus infinity पे तो मैं ऐसा कहूंगा यह continuous है continuous in R continuous in R, R मतलब set of real numbers R का ही मतलब है minus infinity से लेके plus infinity तक यह कहां continuous है यह continuous है पूरे में continuous है minus infinity से plus infinity पे except 0 तो यह continuous है किसमें continuous है in R minus 0 all real numbers except 0 तो यह graphically देखा हमने continuous है sign x को देखो sign x बहुत popular है sign x का अगर कर्व देखो के आप हम exercise को बहुत अच्छे से देखेंगे you need not to worry आप साथ साथ बने रहें वीडियो देखते रहें आप सारी discussion समझ जाएंगे sign x को देखिए आप sign x का कर्व कैसा बनता यह बना sign x का कर्व आप जितना चाहें जब तक चाहें sign x को आप बनाते रहेंगे sign x क्या बन जाएगा sign x कैसा function होगा तो यह करो है sign x का f of x is equal to sign x या y equal to sign x यह क्या हुआ continuous है continuous in r पूरे real number के पूरे domain में पूरे domain में इसका domain क्या है इसका domain है minus infinity से infinity पूरे domain में यह क्या चीज़ है पूरे domain में यह continuous है कॉसेक्स को देखिए कॉसेक्स भी इसी तरह से कॉसेक्स को भी आगर आपको बड्रॉ करना है तो कॉसेक्स के लिए आपको कहीं पेवी पेन की ट्यूप उठाने नहीं पड़ेगी यह यह इस तरीके से इस तरीके से इस तरीके से आपका कॉसेक्स चलता जाएगा यह किसका फंक्शन है f of x is equal to कॉसेक्स कैसा फंक्शन है continuous है कहां पे continuous है continuous in r पूरे domain के अंदर continuous है कहीं पर भी ऐसा point नहीं है there is no point there is no point in real line where it is discontinuous जहां पर यह discontinuous हो तो यह तो graphically हमने चेक किया कि यह continuous होते हैं कि नहीं होते अब चलिए आप इसकी जो systematic definition है let's come to the definition now कि वह definition क्या कहती है उस definition को समझने से पहले भी एक छोटी सी इस बात पर गौर करना होगा जैसे माल लीजे कि एक आपके पास graph graph कुछ इस तरह से है यहां पर यह बहुत standard definition है इस पर आप focus करिएगा यहां पर एक point है यहां पर एक point है x is equal to a x is equal to a function की value क्या होगी यहां पर देखिए y को f of x कहते हैं y is called f of x तो यह यहां पर definition के हिसाब से यह वाला point हो जाएगा आपका f of a अब आपको इस point पर चेक करना है कि पॉइंट पर continuous है या नहीं तो यह continuity जैसे मैंने आपको बताया नहीं यह कर्व इतना simple और sober है कि आपको दिख रहोगा कि यह तो continuous ही है लेकिन जब मैं आपको इसके graph करने जाएंगे आप इस वाले कर्व का इस वाले कर्व का यह और बहुत सारे कर्व हैं जिनके आप ग्रॉफ करने जाएंगे तो आपको बड़ा confusion सा होगा आपकी आँखों को दिखाई नहीं देगा कि उस पॉइंट पर प्रटिकुलर्ली उस पॉइंट पर क्या होने वाला है क्या उस पे एक बहुत बारीक सा पॉइंट है जहां पर discontinuous है और मेरी नजर में नहीं आ रहा है क्योंकि ग्राफ कुछ इस तरह से भी होते हैं आप अगर देखिएगा तो इस तरीके से ग्राफ होंगे अब आप बताईए कि अपनी आग कहां से इसको पकड़ पाएगी कि उस पर्टिकुलर पॉइंट्स में तो उस पर्टिकुलर पॉइंट्स में देखिए आप कभी भी कोई लाइन को ड्रॉ करते तो लाइन की थिकनेश जीरो होती है पर अभी मैं जब इस लाइन को इस करव को ड्रॉ कर रहा हूं तो इसकी तो अच्छी-खासी थिकनेस हो रही है तो यह मेरी समझ में आ रहा है मुझे भी समझ में पर कई बार ऐसा होगा कि इसके किसी पॉस्टिकुलर पॉइंट पे जैसे मानलेजी यह इक कर और इसके किस पॉइंट पर हम डिसकसन करना चाहते हैं एक्स इकल टुजीरो तो कैसे टूप जीरो पर डिसकसन करेंगे क्या उट पूट और लेटर सी डेट अप्रोच कि X is equal to a है एक सब्सक्राइब फंक्शन की वैल्यू होगी एक सब्सक्राइब क्योंकि कई बार क्या होता है हम धीरे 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 बढ़ते रहते हैं और उस पर्टिकुलर पॉइंट पे एक दम से जंप करके हम कहां निकल जाते इंफाइन जैसा आपने इस पर देखा होगा देखिए मैं आपको फिर से एक बार बताता हूँ अ है आप यह वाला देखिए वाइक इमने डिसकस किया था अब इसमें थे घ्यान से देखिए आप एक सी ड्यारीव आप रखते जाहिए एक्स की वैल्यू आप रखेंगे वन रखेंगे 1 by 1 आएगा, x की value 2 रखेंगे 1 by 2 आएगा, 1 by 3 आएगा likewise आता जाएगा x की value जैसे जैसे बढ़ाते जाएगे लेकिन जब x की value आप कम करते जाएगे x की value क्या करेंगे आप x की value 0.1 रख दी आपने तो ये कितना हो जाएगा 10 हो जाएगा 1 upon 0.001 रख दी तो value कितनी हो जाएगी 100 हो जाएगी 1 upon 0.0001 रख दी है तो आपके पास क्या हो जाएगा 1000 हो जाएगा तो आप x की value क्या करते जा रहे हो गिराते जा रहे हो, गिराते जा रहे हो इधर की तरफ आ रहे हो तो पहले जो इसमें ध्यान से देखें इसको steep function कहते हैं एकदम से गिरता है ध्यान से देखिए अगर आप यहां से चल रहे हैं 0 से जाएंगे हम अभी यह direction लिया हमने पर अगर आप 0 रखेंगे तो 0 पे तो आप uncontrolled हो जाएगा जीरो बोलना असान है कि 1 upon 0 becomes infinity पर अगर 1 upon 0 आएगा तो लिए कब आएगा आपका जब आप 0 के इस 0 नो इसी नॉट जीरो नहीं तो इसकी वैल्यों नहीं इसकी वैल्यों अगर मैं यहां पर मैंने लिग दिया वोपाल तो आउटकम क्या आजाएगा अपने पास 1000000 भोपाल क्या यह 0 है तो यह से पॉइंट पे कि हम जब 0 की ओर कोशिस कर रहें विए ट्राइंग टूपर तुवर्ट बढ़ रहे हैं पहुंचनी पा रहे हैं इसलिए इस करुप पे आप ऐसा देखें कि हमको उस पॉइंट पे पहुंचना है तो बहुत धीमे धीमे पहुंचना पड़ेगा अपक तो आप यहां पर होंगे कहीं पर जीरो पॉइंट वन तो बहुत करिभा मैं मान लिजिए यहां पर तौँज्ट है फिर जीलो-पॉइंट-बैंट-बैंres न से कहा जाएंगे जीमे बमिदकर पर और और करीब और करीब और करीब ऐसे करके वैल्यू निकालनी है तो इसमें भी ऐसा ही है हमारे पास तो इसमें पहुंचने के दो तरीके हैं एक तो तरीका हैं हम इधर से पहुंचेंगे और एक तरीका हैं हम इधर से पहुंचेंगे देखें अगर मैंने यह है मुझे इस पकड में आजाता है अगर दोनों तरफ से आने में मुझे पॉइंट पकड में आ जाता है मैं इस तरफ से भी अप्रोच करूंगा इस दोर दूर रहेंगे तो फिर continuity इतनी दूर है माल लीजे तो क्या मतलब है मुझे तो एक particular point पे जब discussion करना है तो मैं point के बहुत करीब करीब बात करूँगा जैसे मुझे इस पे माल लीजे 0 पे discussion करना इस करव कोई आप उदारण के तोर पे लें मुझे 0 पे discussion करना तो मैं यहां से क्यों चलना चालू करूँगा यहां से चलूँगा तो यहां से तो continuous है ना तो मैं कौन से point पे 0 के बहुत करीब से चलना चालू करूँगा जैसे मैंने यह 0 point 1 से चालू किया था इधर भी मैं किस से चालू करूँगा और करीब से और करीब आ सकता हूं कि हमें हाँ और आ सकता हूं तो और आ जाओंगा इधर भी मैं जादा से जादा आने की कोशिस करूंगा तो वैसे ही मुझे एक इधर एक point लेना है उसको मैं कहूंगा A minus epsilon ग्रीक लेटर है epsilon ये वाला point कौन सा हो जाएगा मेरा ये मेरा हो जाएगा A plus epsilon A minus epsilon A plus epsilon A minus epsilon है तो यहाँ पर क्या होगी उसकी value जैसे ध्यान से देखिए ये A है तो ये F of A है यहाँ पर हो जाएगी F of A minus epsilon यहाँ पर कितनी हो जाएगी F of A plus epsilon पर आपके यहाँ जो आपकी book है उसमें epsilon का use ना करते हुए उन्होंने h का use किया है तो यहां h लिख देता हूं में लेकिन h में भी खास बात हुई है क्या होना चाहिए h should tend to 0 h बहुत करीब होना चाहिए h बहुत छोटा होना चाहिए क्योंकि जब मुझे a पे चेक करना है तो मैं a के बहुत करीब से इधर से भी अप्रोच करूँगा उधर से भी अप्रोच करूँगा इधर से भी और उधर से भी तो देखिए जैसे जैसे मैं h को छोटा करूँगा h को कम करूँगा तो इसके लिए y equal to x square या इसको ही f of x कहते हैं इस पे एक point है 2 हमने इस point पे check करना है continuity तो 2 से छोटा point लूँगा मैं तो 2 से छोटा point क्या लिया मैंने माल लिजए 2 से छोटा point मैंने ले लिया h की value इस case में ले लिया 0.1 तो यह हो जाएगा मेरा point क्या हो जाएगा 1.9 अब h की value मैंने और कम ले ली h की value और कम ले ली 1.9 और 2 बहुत करीब करीब है तो आप ऐसा समझ लीजे कि 1.9 थोड़ा इतनी दूर है आप इसको बड़े लेवल पे ग्राफ को समझ ले कि यह 1.9 है h की value और कम कर दी h की value 0.1 से और कम कर दी क्या कर दी आपने 0.001 कर दी माल लीजे तो यहाँ पर मैं जो लेना चाह रहा था left side में कौन सा point लेना चाह रहा था 2 माइनस h तो 2 में से जब 0.01 कम कर दूँगा तो यह हो जाएगा 1.99 तो 1.99 ध्यान से देखिए 1.9 और 2 इधर आ जाएंगे हम अगर h की value और कम करेंगे तो इधर आ जाएंगे जैसे माल लीजे h की value में ने और कम कर दी 0.001 कर दी तो 2 माइनस h क्या हो जाएगा 2 माइनस h हो जाएगा आपका 1.999 तो यह और करीब आ जाएगा और h जैसे जैसे कम होता जाएगा तो मतलब हम किस तरफ move कर रहे है हम इस point से इस point से इस तरफ move कर रहे है तो इसका मतलब है we are moving towards left side इस तरफ से move कर रहे है ध्यान से देखिए यह वाली जो चीजे यह a-h जैसे जैसे इधर आएगा तो हम left इधर left side से move कर रहे है तो left side से move कर रहे हैं तो यह जो है f of a minus h यह इस तरफ ऐसे move करेगा ऐसे ऐसे move करेगा तो इसको कहेंगे left hand limit क्या कहलाएगी left hand limit function की left hand क्योंकि हम left तरफ से move करके कहां पहुचने की कोशिश कर रहे है f of a पे तो left hand limit is called limit h tends to 0 f of a minus h यह left hand limit है इससे हम यहाँ पहुचने जैसे जैसे हम h का value गिराएंगे तो इस side पर क्या होने वाला है वो भी देखिया आप यह देखिए यह कर हो है हमारा यह x is equal to 2 पे इसकी value कितनी है 4 है जैसे जैसे मैं x की value ध्यान से दिखती है x is equal to 2 है यहाँ पर माल लीजे x की value 2 प्लस h है अब अगर h की value माल लीजे कि h की value कितनी है h की value माल ने अगर हमारे पास है 0.1 तो यह x की value क्या हो जाएगी 2.01 तो माल लीजे यहाँ पर है h की value और छोटी कर दी हमने अब h की value 0.01 कर दी तो यह हो जाएगा आपका point कौन सा वाला x प्लस h 2 प्लस h 0.001 तो इसका मतलब ध्यान से देखे यह 2.1 है 2.01 कहां होगा आगे नहीं होगा वो पीछे की तरफ होगा 2.001 और इधर करीब होगा और इधर करीब होगा यानि हमारा movement किस तरफ है हमारा movement इस तरफ है और curve में देखिए curve में क्या हो रहा है यहाँ पे देखें आप इस तरफ का movement है इस तरफ का movement है तो हम right direction से इस तरफ move कर रहे हैं जैसे जैसे हम h कम करते जाते हैं तो right direction से इस तरफ move करते जाते हैं तो इसको कहते हैं rhl rhl is what limit h tends to 0 f of a plus h यह right hand limit है तो आपने limits में देखा होगा class 11 में कि limits में आपने देखा कि limits कभ exist करती है जब rhl और lhl दोनों equal हो जाते हैं और दोनों की value finite and fixed हो जाती है तो कहते हैं हमकी limit exist करती है और अब हमारे पास one more condition is there कि rhl और lhl बराबर हों और बराबर होते होते ध्यान से देखें जैसे जैसे यह बढ़ता जाएगा इसकी value यहां बढ़ती जाएगी और इसकी value यहां बढ़ती जाएगी और वो दोनों कहां पर meet out करेंगे f of a पे तो अगर ऐसा होता है कब जब lhl is equal to rhl is equal to f of a अगर ऐसा होता है तो हम क्या कहते हैं then we used to say that the function is continuous at x is equal to a तो when do we say that the function is continuous हम जब function continuous f of x is continuous at x is equal to a कि यह इसकी systematically definition है when lhl is equal to rhl is equal to f of a there are three things lhl, rhl, f of a तीनों बराबर हो और एक और चीज है आप जहान रख सकते हैं कि यह finite and fixed हो finite and fixed हो अगर यह तीनों बराबर हो के finite हो फिक्स दो तब हम क्या कहेंगे then we used to say that the function is continuous at x is equal to a और आप जेखा होगा आपने जब यह दोनों बराबर होते हैं तो इन दोनों का जो outcome होता है उसको हम direct एसा लिख देते हैं limit extends to a f of x यह जब दोनों बराबर होते हैं तो हम क्या लिख देते हैं लेचल आरेचल इक्वल कब होंगे तो यह कभी कभी common sense से भी पता लगेगा मैं आपको और discuss करके बताऊंगा वैसे सारे cases में आप लेचल आरेचल पता लगा सकते हैं पर देखा होगा आपने लास्ट यह भी कि आपके पास कभी ऐसा सवाल आता है f of x is equal to मान लिजे कि mod mod पर हम बार बार फोकस कर रहें लेकिन मान लिजे कि ऐसा दिया आपको x greater or equal to 1 x when x is less than 1 और आपको बोलेंगे कि find limit extends to 1 f of x तो आप क्या करते हो R.H.L. पे बी discussion करते हो L.H.L. पे बी discussion करते हो और सोचो क्यों नहीं करोगे आपको points पे पूछ रहें तो यह वाला function आएगा और 1 प्लस H तो यह वाला function आएगा लेकिन अगर आपको इसकी जगह ऐसा दे देते हैं आपको एक दे दिया आपको function f of x is equal to x square plus 1 दे दिया और आप से क्या पूछ रहा है वो क्या पूछ रहा है लिमिट extends to 2 f of x पूछ रहा है तो इसमें इसमें एक ही function है जिसमें दोनों तरफ से हमें अप्रोच करना है left hand side से अगर अप्रोच करेंगे तो भी x की इसी में रखना है मुझे value और right hand side से approach करूँगा तो भी इसी में रखना value क्यों क्यों मुझे अगर मान लिजे f of 2-h रखना है यह निकालना है तो 2-h मुझे 2-h निकालना है तो 2-h भी मुझे Kिसमें रखना है इसमें रखना है लेकिन इसमें चौईस है क्या चौईस है 1-h रखिए तो इसमे किसमें रखिए ऊपर वाले में क्यों है और एक बात का ध्यान रखें हैं ह are the MH और होता है पर हमेशा क्या होता है है हमेशा उसमेशा होता है ये आप बात को हमेशा दिमाँ में रख लें कि H हमेशा कैसा होता है, H हमेशा positive होता है, H is always greater than 0, तो H is always greater than 0, ये बात आप ध्यान रखें, आप LHL और RHL, समझें आप, LHL और RHL को लिखने का एक और alternate तरीका होता है, वो इसी के बराबर है, limit X tends to A minus F of X, ये LHL को लिख सकते हैं, तो कुछ लोग इसको लिखते हैं, limit X tends to A plus F of X, तो ये हो गई आपकी left hand limit, और दूसरी हो गई है आपकी right hand limit, तो अगर आप assured हो, आपको मालूम है, कि इसमें left hand limit और right hand limit, इसमें left hand limit और right hand limit बराबर आएगी, तो फिर आपको इस बात की चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, कि किस बात की कोई जरूरत नहीं है, इस बात की कोई चिंता की जरूरत नहीं है, कि left hand limit right hand निकालेंगे, अगर हम ये भी प्रूव कर देते हैं, limit x tends to a, f of x is equal to f of a, तो हमारा function क्या बन जाएगा, continuous बन जाएगा, अब exercise 5.1 के question number 1 से start करते हैं, exercise 5.1, question number 1, question number 1 में देखिए, आपको ये दिया हुआ है, f of x is equal to 2 दिया हुआ है, 5x minus 3, अब एक ही case दिया हुआ है, और continuity check करना है, 0 पे, minus 3 पे और 5 पे, continuity कौन कौन से point पे चेक करना है, 0 पे चेक करना है, minus 3 पे चेक करना है, और 5 पे चेक करना है, तो ये एक ही case है, और बहुत simple सा case है, तो हम continuity इसी तरीके से check कर लेंगे, किस तरीके से, तो पहले आप तीनों की value निकाल ले, f of 0 की value कितनी आएगी, 5 into 0 minus 3, minus 3 आ जाएगी, f of minus 3 की कितनी आएगी, तो 5 into minus 3, minus 3, तो ये हो जाएगा, minus 18, और f of 5 की value आएगी, आपके पास 22, और अब आप इसकी limit भी निकाल ले, तो अगर आप ये limit निकालने जाएगे, limit extends to, कौन से point पे निकालना, a पे, a यहाँ पे कौन सा है, ये सारे a है, ये x is equal to a है, ये सारे points क्या होते हैं, a होते हैं, ये सारे a होते हैं, ये जितने भी a हैं, सब a हैं, तो a की value 0 है, तो यहाँ पे लिखेंगे हम limit extends to 0, f of x, और limit extends to 0, f of x क्या होगा, limit extends to 0, f of x मतलब f of x का value, कितना होगा f of x का value, 5x minus 3, और 5x minus 3 जब निकालेंगे, तो क्या आजाएगा आपके पास, ये ही आजाएगा, 5 into 0 minus 3 is equal to f of 3, और ये किस के बराबर है, ये f of 0 के बराबर है, और दूसरा case, x is equal to minus 3, तो ये हो जाएगा आपका limit, extends to minus 3, f of x, ये value निकालेंगे, तो ये हो जाएगा, limit extends to minus 3, f of x, f of x का value रख दीजिए, 5x minus 3, तो यहाँ पर आजाएगा, आपके पास, 5 into minus 3 minus 3, और वही इसके बराबर है, किसके बराबर है, and which is same as, f of minus 3, तो आप देख रहे होंगे, कि ये तो आपको लग रहा होगा, कि ये हमेशा होगा, लेकिन एक case मैं आपको बताता हूँ, कि ऐसा नहीं होगा, उसका भी एक example आप देखिए, वो आपकी book के question से थोड़ा सा अलग है, जैसे माल लीजिए कि आपको दे दिया, उन्होंने ऐसा दे दिया, f of x is equal to x square minus 25, upon x minus 5 दे दिया आपने, है ना, और आपको यह यहाँ पर दूसरा case दे दिया, यहाँ पर दे दिया, 10, यहाँ दे दिया, x not 5 और यहाँ पर क्या दे दिया, x is equal to 5, तब आप देखिए, कि अगर आप डारेक्ट इस पर 5 substitute करेंगे, तो क्या हो जाएगा, आपके पास, 0 upon क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, 5 square minus 25, 25 minus 25, 5 minus 5, 25 minus 25, 0, और 5 minus 5 क्या हो जाएगा, 0, तो यह हमेशा नहीं होगा true, इस तरीके से, लेकिन हाँ, जब आप इसमें limit लगाएंगे, और limit लगाके आप करेंगे, तो देखिए, आप limit लगा देते हैं, इसमें, इसमें देखते हैं, limit, x tends to 5, f of x, is equal to क्या होना चाहिए, आपका, f of 5, और मान लीजा भी तो मैंने 10 दिया हुआ है, अगर 10 की जगे 7 दे देता मैं, तब क्या होता, तो f of 5 क्या हो जाता, 7 हो जाता, और यहाँ पर क्या हो जाता आपका, limit extends to 5, x square minus 5 square upon x minus 5, फिर क्या होता, limit extends to 5, x minus 5, x plus 5, upon x minus 5, यह इससे cancel हो जाता, और यहाँ पर क्या आजाती, x की जगे रखतेते तो इसकी value हो जाती, 5 plus 5, और यह किसके बराबर है, यह इसके बराबर नहीं है, 10 is not equal to 7, तो इसलिए यह कैसा function हो जाता आपका, discontinuous हो जाता, तो यह discontinuous हो जाता, तो इन सारे cases में, इसके जो तीनों cases थे, जो 0 के लिए था, ज simple है, और बिल्कुल आसानी से आप कर सकते हैं, अब अगर आप इसका question number 2 देखें, देखिए अप इसका question number 2 देखते हैं, और 2 में, यह खास बात है, यह मैं उपर लिख देता हूं आपको, इससे आपको बहुत काम रहेगा, limit extends to a, f of x is equal to क्या होना चाहिए आपके पास, f of a, अगर ऐसा होता है, तो इसको continuous कहेंगे, तो दूसरा question है, f of x is equal to 2x square minus 1, at x is equal to 3, इस पर पूछ रहा है कि यह continuous है यह यह नहीं है, तो एक काम करेंगे, हम क्या निकालेंगे, f of 3, 2 into 3 square minus 1, कितना आजाएगा यह, यह 5 आजाएगा, दूसरी side क्या निकालेंगे, और यह निका to 3, f of x, limit extends to 3, f of x, तो 2x square minus 1, यहां x की अगे रख देंगे, तो 2 into 3 square minus 1, बिल्कुल उसी के जैसा है, तो यह बेहागा आसान है, पर आपको थोड़ा present करने आना चाहिए, आपको लिखने का तरीका, 9 to 18 minus 1, और कुछ चीजें आप धीरे धीरे जब करते जाएंगे, तो आप को आती जाएंगी, यह था आपका question number 3, इसमें क्या हुआ, आप at the end आप यह लिखेंगे, limit extends to 3, f of x, is equal to f of 3, दोनों सेम आ गए, therefore function is what, therefore function, the function, f of x, is continuous, at x is equal to 3, यह continuous होगा, ऐसे सारे पे होगा, 3 पे नहीं होगा, 3, 2, 1, 4, 5, 7, जिस पे भी रख दोगे, तो continuous होगा, 0 पे भी होगा, सब पे होगा, तो यह क्योंकि यह simple function है, और एक और खास बात मैं आपको बताता चाहता हूँ, कि जो भी polynomial होगे, कोई भी polynomial हो, तो polynomial कोन होते हैं, तो polynomial आपको मालू होगा, f of x is equal to a naught x to the power n, a1 x to the power n minus 1, an, इसमें x की जागे कुछ भी लो, 0, 1, 2, 3, minus 1, minus 1.5, 2, root 3, root 4, root 7, तो यह सब पे continuous होता है, तो polynomial is continuous in r, r मतलब real numbers, polynomial हर real number की values के लिए continuous होता है, इसलिए इसको बोलते हैं, it is continuous in r, अब आपको देखिए, जैसे question number 3 है, question number 3 में बोलते हैं कि f of x is equal to x minus 5, इसकी continuity चेक करिए, अब आपको point नहीं mention किया, अभी तक point mention कर रहे थे, तो फिर आप क्या करेंगे, एक value ले लो आप, x is equal to a ले लीजिए, और a मान लें कि a कोन है, real number है, मतला minus infinity और infinity के बीच का कोई number है, और निकालेंगे क्या निकालेंगे आप, limit extends to a f of x, यह हो जाएगा, limit extends, यह procedure बता रहा हूं मैं आपको, x minus 5, इसकी जगे रख देंगे तो यह क्या हो जाएगा, a minus 5 हो जाएगा, और f of a भी निकाल ले, f of a भ तो क्या आगया आपके पास, तो since, limit extends to a, f of x, is same as f of a, ठीके, for all, for all a belongs to r, a कोई भी हो, real number, a कोई भी real number हो, सबके लिए ऐसा हो रहा है ना, तो फिर यह क्या हो जाएगा, therefore, f of x is continuous, continuous in r, f of x क्या हो जाएगा, continuous हो जाएगा, इसमें अगला question है, अगला question देखिए, यह 5th का, sorry, 5th तो, तो 3rd का 1st part था, अब 3rd का 2nd part है, ऐसे आप धीरे-धीरे करते रहेंगे, साथ-साथ बने रहेंगे, सारे videos देख लेंगे, हर question हम discuss करने वाले हैं, continuity का, आप एक बार समझ हो जाएगे, तो आपकी सारी problem solve हो जाएगी, और आप अगला question देखे, जो 3rd का 2nd part है, 3rd का 2nd part है, f of x is equal to 1 upon x minus 5, इसमें उन्होंने दे दिया है, x is not what, 5, क्योंकि x कि अगर 5 रख देते तो क्या हो जाता, तो आप जानते हैं, 1 upon 5 minus 5, 1 upon 0, 1 upon 0 is what, infinity हो जाता, फिर problem हो जाती, तो उन्होंने 5 को पहले discard कर दिया, तो 5 को जब पहले discard कर दिया, तो हम x की जगे x की value लेंगे, कोई सी value लेंगे, a, a कहां से लेंगे, यह कोई भी real number होगा, लेकिन वो 5 नहीं होगा, फिर क्या निकालेंगे हम इसका, निकालेंगे limit x tends to a f of x, और यह हो जाएगा, limit x tends to a f of x बिल्कुल सिंपल है, जैसा मैं आपको बताया, बिल्कुल सिंपल है, दोनों तरफ रखना है, रखने से बराबर आजाएगा, a minus 5, a की value 5 है ही नहीं, a is not what, 5, तो इसलिए ऐसा लिख सकते हैं, और f of a क्या होगा, f of a direct निकालेंगे हम, 1 upon a minus 5, तो यह आजाएगा, limit x tends to a, त आपको, sorry, f of a लिखना है, आपके, बहुत आसान बात है, बस कुछ भी नहीं करना, दोनों तरफ रख देना है, और रखके बराबर आजाएगा, आपको question number 4 तक लगबग इसी तरह का काम करना है, और उसमें कोई चिंता की बात नहीं है, तो यह आ गया इसका, अब 3rd का, 3rd part, 3rd part, 3rd का C, f of x दे दिया हमको, x is square minus 25, x plus 5, और x is not what, x is minus 5 नहीं है, यह दिया हुआ हमको, यह वाला function कहां continuous है, तो यह लिख दीजे आप, f of x is continuous in r minus 5, सब पे continuous है, except 5, अब दूसरा case है, यह जो 3rd का C है, इसको कहां पे चेक करना है हमें, तो इसमें minus 5 को छोड़के सब जगे की बात करना है, तो अब हम सारे बात तो कर नहीं सकते हैं, तो हम वही x की यगे क्या ले लेते हैं, a ले लेते हैं, और हम लिख दे, limit extends to a, f of x, तो x क की यहां रख देंगे, limit extends to a, a, sorry, limit x, x square minus 25, upon a plus, x plus 5, अब x की यहां रख देंगे, तो यह हो जाएगा, a square minus 25, a plus 5, इसके factor बना ले हम, limit extends to a, a minus 5, a plus 5, upon a plus 5, a plus 5, a plus 5 को cancel कर दें, यहां गया आपका a minus 5, और यहां ध्यान से देखें, कि f of a क्या होगा, तो f of a भी होगा, f of a, f of a हो जाएगा, a square minus 25, upon a plus 5, इसमें factor बना देंगे, a minus 5, a plus 5, a plus 5, a plus 5, a plus 5 से a plus 5 cancel कर सकते हैं, क्यों, क्योंकि a, a, a कौन है, x a है और a कौन है, a कोई भी real number है, except minus 5, तो a सारे real number accept कर सकता है, पर minus 5 नहीं कर सकता, तो a minus 5 नहीं है, अगर a minus 5 होता, तो फिर यह cancel नहीं होता, तो जो अब तक हम कहते थे, माल लीज़े, आप कहते थे, 2 square upon 2, 2, true, 3 square upon 3, 3, true, अगर आपसे कोई अब x square upon x पूछेगा, तो अब आपको चुप होना है, x square upon x, x जब ही होगा, जब x क्या नहीं होगा, 0 होगा, नहीं होगा, तो x square upon x को, अब आप x लिखेंगे, लेकिन x का ध्यान रखेंगे, कि x should not be what, x should not be 0, x क्या नहीं होना चाहिए, 0 नहीं होना चाहिए, अगर x 0 हो जाता है, तो फिर some problem is there, अब आपका जो फिर 3rd का d part है, उसको देखते हैं, 3rd के d part को देख लें, 3rd के d part में, आपको दिया हुआ है, f of x is equal to mod of x minus 5, mod of x minus 5, अब mod का case है, तो mod के case में दो part हो जाते हैं, दो part कहां कहां हो जाते हैं, तो सुनिए, mod के case में, जैसे मैंने mod की definition बताई थी, कि यह x minus 5 होगा, जब x minus 5 greater or equal to 0 होगा, एक minus x minus 5 होगा, जब x minus 5 less than 0 होगा, अगर इसको ठीक से लिखना चाहते हो, तो ऐसा लिख दीजे, x greater or equal to 5, इसको ठीक से लिखना है, तो ऐसा लिख दीजे, x less than 5, तो इसका मतलब है, कि इसके behavior में कहां कहां change आएगा, x is equal to 5 पे change आ रहा है, क्योंकि x greater or equal to 5 पे यह है, x less than 5 पे यह है, तो हम x is equal to 5 का discussion अलग से कर लेते हैं, तो x is equal to 5 के discussion के लिए हमें क्या निकालनी पड़ेगी फिर, right hand limit निकालनी पड़ेगी, limit h tends to 0, क्या formula है हमारा, f of a plus h, अभी हमने x is equal to क्या लिए 5, तो a कौन हो गया हमारा, 5 हो गया, तो यहां पर लिखना हमें, limit h tends to 0, f of 5 plus h, तो इसमें 5 plus h रख दूँगा, तब क्या हो जाएगा यह, यह हो जाएगा, limit h tends to 0, 5 plus h, sorry, इस वाला है न, 5 plus h मतलब greater than 5, तो इसमें रख दीजे आप, तो 5 plus h minus 5, यह 5 से 5 कैंसल, limit h tends to 0, h, h की value निगलीजिवल है, 0 हो गई, इसका left hand limit निकालते हैं, इसका left hand limit, तो left hand limit क्या होगा, limit h tends to 0, f of 5 minus h, a minus h आना चाहिए हैं यहापर, a की value 5 है तो f of 5 minus h, तो यह जाएगा limit h tends to 0, 5 minus h, 5 minus h मतलब less than 5, तो कौन सी वाले इसमें चला जाएगा, minus 5 minus h minus 5, यह 5 से 5 कैंसल, minus से minus कैंसल यह भी h आ गया, h की जगे 0 रखेंगे, यह भी 0 आ गया, और तीसरी चीज भी निकालनी होती है, हमें f of 5, f of 5 क्या है, तो f of 5 देख लें इसमें, 5 minus 5, यह भी 0 है, तो क्या-क्या बराबर आ गया, since RHL is equal to LHL is equal to f of 5, यह सब बराबर आ गया, RHL भी आ गया, LHL भी आ गया और f of 5 आ गया, तो यह continuous हो गया, कहां पर continuous हो गया, at x is equal to 5, लेकिन हमें केवल 5 पर continuity चेक नहीं करना है, हमें continuity पूरे real numbers के case में चेक करना है, तो पूरे real numbers के case में क्या होगा, अगर आपका number 5 से बड़ा होगा, 5 से बड़ा होगा, तो 5 से बड़े होने में सारे case यही लगेंगे, तो मालो कि एक हमने number लिया, c, c की value क्या है, greater or equal to 5, तो उस case में मैं limit extends to c निकालना चाहूँगा, limit extends to c, तो यह क्या हो जाएगा मेरा, c minus 5, और f of c भी कितना होगा, f of c भी इतना ही होगा, c minus 5, और अगर मेरा, c 5 से छोटा होगा, तो मुझे कौन से है, इसमें जाना है, तो इस case में limit, x tends to c, f of x क्या होगा, यहां रखेंगे आप, x की अगे c, तो यह हो जाएगा, minus c plus 5, 5 minus c, और f of c रखना हो, तो c 5 से छोटा है, तो भी इसी में रखेंगे, तो भी बराबर आएगा, तो यह कैसा हो गया, f of x is equal to mod x minus 5, is continuous in r, यह भी किसमें continuous हो गया, r पे continuous हो गया, अब दोस्तों, question number 4 है, अब question number 5 से, बदलाव आएगा, change will appear, from question number 5 onward, फोर्थ भी सिम्पल है, फोर्थ में आपको क्या दिया है, f of x is equal to, x to the power n, और n एक natural number यह दिया है, अगर n की value minus 1 हो जाती, तब क्या होता, तो यह हो जाता है, x की power minus 1, 1 upon x, और x जब 0 होता, तो discontinuous हो जाता न इस पे, कहा हो जाता, discontinuous 0 पे, अगर x की value, n की value minus 2 होती है, तो यह क्या हो जाता, 1 upon x square, same problem, x की जगे क्या हो जाता, 0 पे discontinuous, क्योंकि 1 upon 0 क्या है, infinity not defined, लेकिन यहाँ पे n क्या है, natural number, n फिर क्या हो सकता है, 1, 2, 3, कुछ भी हो सकता है, तो हम वही लेंगे, x is equal to a, a कोई real number है, और क्या निकालेंगे, limit x tends to a, f of x, limit x tends to a, a to the power n, sorry, x to the power n, x की जगे a रख देंगे, तो यह क्या बन जाएगा, a to the power n, और f of a, अलग से निकाल दीजिए, जब f of a निकालेंगे, यह आप यहाँ पे x की एगे रख तो यह भी a to the power n आएगा, therefore, यह दोनों बराबर आगे, कौन दोनों, यह और यह, limit, x tends to a, f of x, is equal to f of a, तो यह क्या हो गया function, therefore function is continuous, therefore, f of x is equal to x to the power n, is continuous, in our, पूरे real numbers के लिए, क्या हो जाएगा function आपका, continuous हो जाएगा, अब आपका question number 5 है, जहां से change, की प्रक्रिया चालू होती है, यह बहुत ही important, और अच्छा question है, जिससे आपको, काफी कुछ, सीखने को मिलेगा, तो देखे question number 5, बहुत बढ़िया सवाल है, सांदार, अब तक के सारे सवालों में, सबसे अच्छा सवाल, question number 5, f, x, f is defined by, यह आपको दिया रहेगा, तो इसमें आपको दिमाग खर्च करने की दरूरत नहीं है, और बोलत कई एक बार एक student ने पूचा किसार ऐसा bracket क्यों नहीं लगाते, जब यहां से open करते तो यहां close क्यों नहीं करते तो आप कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपको पूचा है इसकी continuity चेक करना है, continuity कौन कौन से point पे चेक करना है वो देखिए, continuity चेक करना है आपको 0 पे, 1 पे और 2 पे, 3 points है, there are 3 points, तो सबसे पहले किस पे चेक करेंगे, सबसे पहले जो पहले दिया हुआ है, at x is equal to 0, तो आप 0 पे ध्यान से देखें, 0 पे direct भी कर सकते हैं, क्योंकि 0 से छोटे के लिए, हमारे पास ये दिया हुआ है, लेकिन फिर भी मैं right hand left hand से चलता हूँ, आपको confidence आएगा, right hand left hand तो सब में लगा सकते थे, और वो time wasting type था, लेकिन इस पे देखिए, इस पे जैसे 1 है, कौन सा point है, 1 है, तो 1 पे 2 cases से, 1 less than वाला है और 1 greater than वाला, तो 1 में तो right hand left hand लगेगा ही लगेगा, और 0 पे भी मैं आपको इसलिए लगा के बता देता हूँ, ताकि थोड़ा confidence आ जाए, limit h tends to 0, f of, ये आपका a होगा, f of a plus h, ये आप ये समझ लीजिए, कि ये आपका formula है, तो ये क्या हो जाएगा, limit h tends to 0, f of 0 plus h, अब 0 plus h मतलब 0 से बड़ा, कितना बड़ा, बहुत negligible, 0 h की value कितनी है, मैंने बताया न, इतनी चोटी होती है, बहुत चोटी होती है, हम बोल भी नहीं सकते, इतनी चोटी होती है, इतनी चोटी कि हम कभी बोल नहीं सकते, इस जीवन, अगले जीवन, और किसी जीवन में, नहीं बोल सकते, इतनी चोटी होती है, तो ये value है, तो ये value है, जो, 0 plus h का भी यह value होगा, ये आप देखिए, 1 से चोटा है कि बड़ा है, तो आप देखेंगे कि आप नोट कर रहे होंगे, कि ये 1 से चोटा है, तो 1 से चोटा है, तो ये value इस function में जाना चाहिए, इस में, क्योंकि 1 से चोटे के लिए ये case है, तो कहां रखें हम इसको, यहाँ पे तो दिया ही नहीं है, तो जब आपकी value इसके लिए, sorry, दोनों में मैंने 5 लिख दिया, एक में x है, x, ये question में x यहाँ पर, तो यहाँ पर x है, तो यहाँ x है, तो यहाँ पर हमें x लिखना है, तो यह इसमें जाएगी, तो यह हो जाएगा आपका limit, h tends to 0, इसी में जाएगी 0 प्लस h, h की जगे क्या रख देंगे 0, तो इसकी value आएगी 0, अब left hand limit देखें, limit h tends to 0, f of a minus h, limit h tends to 0, f of 0 minus h, h कितना है, 0 minus h क्या होगा, 0 minus h यहाँ पर minus लग जाएगा, तो भी यह क्या होगा बन से, चोटा उसी में जाएगा, तो यह हो जाएगा, limit h tends to 0, minus h, x की जगे हम 0 minus h रख देंगे, अब h की जगे h tends to 0 है, तो क्या होगा, 0, कई बार बच्चे सोचते हैं कि, यह तो 0 plus h है, यह 0 minus h है, आप इसके basis पे नहीं सोचेंगे, आप इसके outcome पे जाएंगे, answer आपका h में कभी भी नहीं होगा, answer आपका outcome जो होगा, output होगा, वो h को हटा के होगा, तो यह देखिए आपका output है, यहाँ पे मत देखें आपकी, यह दोनों बराबर हैं, यह 0 plus h है, यह 0 minus h है, therefore they are not equal, no, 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 it's not true, ऐसा कभी नहीं होगा, और तीसरी चीज़ आपको देखना है, f of 0, f of 0 देखिए, f of 0 इसी में जाएगा, x less than or equal to 1 में, यह हो जाएगा 0, तो आप देखेंगे, यह रहेचेल is equal to कितना हो गया, lhl is equal to f of 0, तो यह continuous हुआ, कौन से पॉइंट पे, कौन continuous हुआ, f is continuous, at x is equal to 0, अब हमें कौन से पॉइंट पे चेक करनी है, continuity, दो और पॉइंट्स बचे हैं हमारे पास, जिनमें सबसे important point है, 1, at x is equal to 1, 1 पे देखें, right hand limit कितनी होगी, right hand limit होगी, limit h tends to 0, f of 1 plus h, 1 plus h कौन से अकाउंट में जाएगा, 1 से बड़े वाले में, 1 plus h इसमें जाएगा, x की जगे में हमें क्या रखना है, 1 plus h रखना है, लेकिन output कितना होगा, output तो जिद है, 5 ही होगा, तो यह 5 होगया, तो यह ही लिख देता हूं मैं 5, ही, आप इसमें कुछ कर नहीं सकते हो, limit लगाने का कोई मतलब नहीं, क्योंकि output fix है, lhl, limit h tends to 0, f of 1 minus h, 1 से थोड़ा सा छोटा, तो 1 से थोड़ा भी छोटा होगा, तो वो उपर जाएगा, तो यह कितना होगया, limit h tends to 0, 1 minus h, इसमें x है, तो x की जगे 1 minus h रखेंगे, h की जगे 0, तो यह 1, rhl is not equal to what, rhl is not equal to lhl, तो फिर आगे नहीं बढ़ेंगे, आगे मतलब f of 1 की value नहीं निकालना है, अगर निकालना पड़ी, तो फिर इसी से निकलेगी, f of 1 की value क्या होगी, 1, तो rhl is not equal to lhl, therefore, not continuous, at x is equal to what, at x is equal to 1, 1 पे यह discontinuous होगा, अब अगला point जो हमारा बचा दोस्तों, वो कौन सा बचा है, आपका point 2 बचा, तो यहाँ पर आजाएगा आपके पास 2 प्लस h, यहाँ पर आजाएगा आपके पास 2 माइनस h, अगला point जो 2 पे, तो 2 पे चेक करना है आपको, अब 2 प्लस h, ध्यान दे, 2 प्लस h, 2 प्लस h, यहाने 2 से बड़ा, 2 से बड़ा तो naturally 1 से भी बड़ा होगा, तो f of 2 प्लस h की value, इसमें आएगी, तो इसकी value कितनी आए जाएगी 5, इसमें लिमिट लगाने का कोई मतलब नहीं है, जैसे यहाँ पे कोई मतलब नहीं था, f of 2 माइनस h, f of 2 माइनस h, तो 2 माइनस h, कई बार बच्चे सोचते हैं कि यह, यह इस case में आएगा, इसमें नहीं आएगा, क्योंकि h की value निगली जी बड़े, कितनी हैं, 0.0000001, तो 2 माइनस h कितना होगा, 2 माइनस h होगा, 1.99999, तो यह 1 से तो बड़ा हुआ ना, 1 से बड़ा हुआ तो फिर इसी में जाएगी, तो इसका भी output कितना होगा, 5, और तीसरी चीज निकालनी है, आपको f of 2, तो f of 2 किसमें जाएगा, तो 2 is greater than 1, तो यह भी 5 हो जाएगा, तो RHL is equal to LHL is equal to f of 2, therefore function is continuous at x is equal to 2, तो यह था दोस्तों question number 5, बहुत अच्छा सवाल था, काफी learning थी इसके अंदर, आपने देखा समझ में आया होगा आपको, channel like, share, subscribe जरूर करते रहें, और यह केवल आज service है, it is purely a service to students, there is no other hidden interest in this, except service and make yourself strong, so that the country will become a strong nation, question number 6, 6 में आपको दिया हुआ है, fx is equal to, इस वीडियो में, hopefully हम exercise, 5.1 के 10 questions, या देख लेते हैं, कहां तक हम discuss कर सकते हैं, f of x is equal to, 2x plus 3, x less than or equal to 2, 2x minus 3, x greater than 2, इस में हमें points of discontinuity निकालना है, क्या निकालना है, points of discontinuity, तो यह बहुत आसान काम है, निकालना, अब आपने जैसे आपने question number 5 देखा, तो 5 में देखा, आपने 2 के पहले, इसका भी यह भी रिसके जैसा होता है, इसके जैसा, 2 के बाद, इसका भी यह भी रिसके जैसा होता है, तो यह 2 के पहले, और 2 के बाद में, हमेशा continuous होगा, पर problem कौन से point पर आएगी, उस point पर आएगी, इसलिए हम उस पर discussion करेंगे, at x is equal to 2, तो जो यह critical points है, जहां पर transition होता है, जहां पर less than 2 के लिए, greater than 2 के लिए, अलाग case हो जाते हैं, उन points पर discussion करना है, तो उन points पर discussion करना है, और उन ही पर discussion हम करेंगे, right hand limit निकालेंगे, right hand limit का formula है, f of 2 plus h, 2 से बड़ा, यह वाला case होगा, 2 से बड़ा, नीचे वाला 2 plus h, minus 3, h की जगे 0 रख दें आप, तो यह जाएगा, 2 इंटू 2 plus 0, minus 3, तो यह आजाएगा, आपके पास, 4 minus 3, 1, left hand limit निकालें, limit h tends to 0, f of 2 minus h, is equal to, उपर वाले case में रखेंगे, 2 इंटू 2 minus h, plus 3, h की जगे 0 रखेंगे, तो यह हो जाएगा, 2 इंटू 2 minus 0, plus 3, 7, अब rhl is not equal to what, lhl, अगर यह बरावर नहीं है, तो f, therefore, f of x, is discontinuous, at, x is equal to, कौन से point पे discontinuous हो गया, 2 पे discontinuous हो गया, अब अगर आप question number 7 देखेंगे, question number 7 देखेंगे, इसमें भी point of discontinuity निकालना है, लेकिन इसमें दो points हैं आपके पास, क्यों दो points हैं, ध्यान से देखना, mod of x plus 3, यह, minus 3 और 3 से पहले यह case, minus 2x, if, minus 3 is less than x, less than 3, 6x plus 2, x is greater than or equal to 3, अगर आपके पास कौन सा case है, अब आप पहले कौन से point पे निकालना चाहेंगे, तो इसमें 2 points है, एक तो minus 3 का है, और एक 3 का है, तो minus 3 पे निकालने, तो minus 3 पे आपका आरेचेल और एलेचेल क्या होगा, आरेचेल हो जाएगा minus 3 plus h, minus 3 plus h मतलब minus 3 से बड़ा, minus 3 से बड़ा मतलब ये वाला, ये वाला मत सोची आप, minus 3 plus h क्या होगा, minus 3 plus h, minus 3 से बड़ा होगा, पर h की value क्या होती है, बहुत छोटी होती है, तो अगर वो इसमें जोड़ देंगे, तो वो 3 से कभी बड़ा नहीं होगा, तो यह आ जाएगा आपके पास माइनस टू इंटू माइनस थ्री प्लस एच अब आप एच की जगे जीरो रखेंगे यह बन जाएगा आपका माइनस टू माइनस थ्री प्लस जीरो यह 6 और आंसर आप जब लिखेंगे जब हट जाएगा एच अपकि जब लिंट भी हटेगी जब एच की वैल्ली उठादेंगे तो लिंट भी हटा टेंगे आप यहाँ पर दूसरा है एपका माइनस थ्री माइनस एच माइनस थ्री से छोटा यह ऊपर वाले अकाउंट में जाएगा, तो limit h tends to 0, mod of minus 3 minus h plus 3, limit h tends to 0, आप इसमें से पहले क्या करें, minus common ले ले, अब आपने ध्यान से देखिए, minus common ले लिया, अब minus common ले लिया, पर ये mod है, तो mod क्या करेगा, उसको plus बना देगा, तो आपका LHL क्या हो जाएगा, 3 plus h plus 3, h की जगे 0 रग दीजे, क्या है आपका, 3 plus 0 plus 3, 6 आ गया, limit भी अड़ गई आपकी, अब RHL भी 6 है, LHL भी 6 है, तो f of तीसरी चीज, क्या निकालनी है आपको, तीसरी चीज, f of minus 3, क्योंकि point क्यों सा आपका, minus 3, और function continuous जब होता, जब LHL, RHL और f of a, तीनों बराबर आए, तो f of minus 3, वो भी इसी account में जाएगा, ये जाएगा, क्यों equal to minus 3 लिखा इसमें, तो mod of minus 3 plus 3, ये जाएगा, 3 plus 3, 6, सब बराबर आगए, क्यों क्यों बराबर आगए, RHL, LHL, और f of minus 3, तो function क्या होगे आपका, therefore f of x is continuous, at, कौन से point पे continuous हुआ है, तो continuous at x is equal to minus 3 पे continuous हुआ है, कौन से point पे, minus 3 पे, जब आपको इसका plus 3 पे निकालना होगा, तो plus 3 पे निकालना होगा, तो plus 3 किसमें रखेंगे, देखिए, f of 3 plus h आएगा, right hand limit और left hand limit आएगा, f of 3 minus h, 3 plus h इससे बड़ा, तो यहाँ पे रखेंगे, limit h tends to 0, ध्यान से देखें, 6 into 3 plus h, plus 2, h की जगे 0 रख दीजिए, 6, 3, 18, plus 2, 20, और f of 3 minus h, इसमें रखेंगे, तो limit h tends to 0, minus 2 into 3 minus h, h की जगे 0 रखेंगे, तो यह जाएगा minus 6, rhl is not equal to lhl, therefore f of x is discontinuous at x is equal to minus 3, आपको क्या बोला था, points of discontinuity, तो f of x is discontinuous at x is equal to plus 3, x is equal to plus 3 पे discontinuous है, बागी सारी जगे पे क्या है यह function continuous है, तो यह था दोस्तो question number 6, बहुत बढ़िया सवाल था, आपने देख लिया, महसूस किया, 7th, sorry, 6th नहीं था यह, 7th था question, 8th question देखिए, question number 8, 8th and 9th, almost same है, 8th पे हम discussion कर लेते हैं, 9th आप कर लेंगे, question number 8, f of x is equal to कितना है आपके पास, mod x by x, वैसे इसका discussion हमारा किया हुआ है, फिर भी हम समझ लेते हैं, लेकिन तब हमने graphically किया था, अब इसको algebraically कर लेते हैं, definition से कर लेते हैं, right hand limit, कौन से point पे निकालेंगे हम, तो यह हमारे IQ से पता लग जाता है, कि कौन से point पे चेक करेंगे हम, x is equal to 0, क्योंकि x is equal to 0 पे ही सारे cases दिये हुए, तो right hand limit होगी, आपकी limit, h tends to 0, f of 0 plus h, f of 0 plus h, निकाल लीजे, limit h tends to 0, mod of 0 plus h, upon 0 plus h, mod of 0 plus h क्या होगा आपका, mod of 0 plus h means mod of h, h upon h, अभी आप h रख नहीं सकते 0, जब तक यह पूरा simplify नहीं हो जाएगा, तो यह simplify हो गया, 1 हो गया, अब यह simplify हो गया है, अब right hand limit 1 आगई दोस्तों, left hand limit कुछ भी हो, पर right hand limit को left hand के, और f of 0 के बराबर होना, f of 0 कितना है अपने पास, f of 0 कितना है, f of 0 0 है, तो इसका मतलब है कि, right hand limit not equal to f of 0, तो left hand निकालने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए आपका function, therefore, f of x is discontinuous, at x is equal to 0, आपका function, right hand limit not equal to f of 0, वैसे इसकी left hand limit, अगर आप निकालना चाहते हो, तो मैं लिख देता हूं, इसकी left hand limit क्या आएगी, इसकी left hand limit आएगी, minus 1, और right hand limit not equal to f of 0, therefore, this function is discontinuous, at x is equal to 0, क्योंकि हमें पूचा था है, point of discontinuity निकालो, question number 9, x upon mod x, बिल्कुल इसके जैसा ही question है, मैं आपको cases लिख देता हूं, ताकि आपको दिक्कत ना जाए, x upon mod x, when x is not 0, sorry, x is less than 0, extremely sorry, x is less than 0, और minus 1 है, x is greater or equal to 0, to 0, तो यह कर देता हूं मैं, क्योंकि यह तो जो आपका case है, यह continuous हो जाएगा, तो देखिए, right hand limit क्या होगी आपकी, right hand limit इसमें होगी, limit h tends to 0, f of 0 plus h, 0 plus h मतलब 0 से बड़ा, तो 0 से बड़ा, तो function की value है, direct, minus 1, left hand limit निकाल दीजे, left hand limit होगी, limit h tends to 0, f of, f of 0 minus h, और आप एक बार master बन गए, तो बहुत जल्दी जल्दी आप काम कर सकेंगे, जैसे मैंने आपको देखते से ही बता दिया, कि यह function क्या होगा, continuous होगा, तो 0 minus h उसी में जाएगा, 0 minus h, mod of 0 minus h, is equal to, अब इसको थोड़ा simplify करना पड़ेगा, तो 0 minus h is minus h, इसमें कोई change नहीं, पर यह mod के अंदर minus h है, तो यह plus हो जाएगा, h से h cancel हो जाएगा, पहले cancel होगा, फिर limit रखेंगे, तो यह minus 1 आ गया, अब rhl, lhl बराबर आ गये, तो फिर तीसरी भी चीज, f of 0 कितना होगा, तो f of 0 भी दिया हुआ है, minus 1, तो rhl is equal to lhl is equal to f of 0, तो यह तो continuous है, there is no point of discontinuity, और हमसे पुचा है कि points of discontinuity, तो इसका answer होगा, no point of discontinuity, therefore f of x is continuous in r, पूरे real number में क्या होगा f of x, आपका continuous हो जाएगा, अब 10th question देखें, 10th question, तो question number 10 देखें, f of x is equal to लिखा हुआ है, x plus 2, sorry, x plus 1, when x is greater or equal to 1, तो साथ साथ में आप मेरे कर सकते हैं, इनको questions को, f of x is equal to, x plus 1, when x is greater or equal to 1, और x square plus 1, when x is less than 1, तो कौन से point पे चेक करेंगे हम, हमें समझ में आ गया, कि हमें कौन से point पे चेक करना है, केवल 1 पे चेक करना है, क्योंकि 1 पे ही दोनों cases है, तो 1 पे हम right hand limit निकाल लेंगे, बहुत आसानी से निकाल लोगे अब दोस्तों आप, f of 1 plus h, 1 plus h इसमें रख देंगे, 1 से बड़े वाले में, यह क्या बन जाएगा, limit h tends to 0, 1 plus h, plus 1 h की जागे 0 रखेंगे, तो यह 2 बन जाएगा, और left hand limit निकाल लेंगे हम, f of 1 minus h, 1 minus h square, plus 1, इसमें भी h की जागे 0 रख दीजिए, simplify करो, यह भी 2 आगया, f of 1 भी इससे निकलेगा, किससे इससे, equal to 1 इसमें लगाए, f of 1, तो x की जागे 1 रखें, 1 plus 1 कितना हो जाएगा, 2, तो रहल, is equal to LHL, f of 1, तो इसका मतलब है, answer क्या हुआ, no point of discontinuity, no point of discontinuity, there is no point of discontinuity, in this particular function, question number, अब आपके पास, जो दो questions से हैं, 11th और 12th, ये भी लगबग इसी के जैसे हैं, तो हम उन दोनों को भी discuss करके, 13th आनवर्ड, अगले वीडियो में discuss करेंगे, तो आपका एक segment, हो जाएगा, 11th आपका question है, f of x is equal to x square minus 3, x less or equal to 2, x square plus 1, x greater than 2, अब अगर आप इसका right hand limit निकालेंगे, तो right hand limit 2 plus h इसमें रखना पड़ेगा, फिर h की जगे 0 रखेंगे, तो आप 5 हो जाएगा, left hand limit आप निकालेंगे systematically, and you should promise, कि आप systematically निकालेंगे, तो इसमें रखेंगे, तो 2 minus h का whole square, h की जगे जब 0 रख देंगे, तो 4 minus 3, 1, right hand is not equal to left hand limit, तो यह discontinuous है, f of x is discontinuous, at x is equal to 2, और question number 12 है, आपके पास, f of x is equal to, x to the power 10 minus 1, आप power से घबराईएगा नहीं, बिल्कुल आसान है, इसको 1 पे निकालेंगे हम, तो 1 पे right hand limit क्या हो जाएगी आपकी, limit h tends to 0, f of 1 plus h, तो 1 plus h से कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे, कि binomially इसको open करना पड़ेगा, ध्यान से देखें, h की जगे 0 रख देंगे आप, तो यहाँ जाएगा, 1 plus 0 power 10, minus 1, तो यह आजाएगा, 1 to the power 10, 1, minus 1, 0, इसी तरीके से आप इसका left hand limit, sorry, extremely sorry, right hand limit इससे निकलेगा, उपर वाले से, ओ, नीचे वाले से, तो 1 plus h whole square, तो यहाँ जाएगा आपका 1, और left hand limit निकलेगा आपका, 1 minus h, इससे निकलेगा, इसमें x की जाएगे, 1 minus h, डाल देंगे, 1 minus h to the power 10, minus 1, h की जाएगे 0 रखेंगे, तो यह जाएगा, 1 to the power 10, minus 1, 1 minus 1, 0, तो right hand limit is not equal to, left hand limit, तो यह f of x, क्या हो गया, f of x, discontinuous है, at x is equal to 1, तो यह दोस्तों काफी, लंबा लेक्चर हो गया, आपने देखा, काफी महनत की हमने, बेसिक से हम question number 12 तक आए, सारे concept चीके, एक बार आप इनको जरूर करिये, overall, 34 questions are there in your book, तो हम we will be discussing, all the 34 questions, so that you will be able to find their solutions, कि कैसे उनको solve करना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, कितना करना है, कितना छोड़ना है, मेरी best wishes हैं, आप अच्छे से अच्छा करें, चैनल को like, share, subscribe करना ना भूलें, और दोस्तों तक बात पहुचाएं, ताकि ये बात आगे तक जा सके, आप अच्छे बनेंगे, तभी आपका nation strong बनेगा, मेरी best wishes हैं, मैं Dr. आकेस कुमारत्रिपाटी, PhD in Mathematics, और आपके लिए अच्छे से अच्छा करने की, मैं कोशिस करूँगा, इसी के साथ आपको all the best.